दोस्तों, किसी भी देश के लिए बड़ा रेगिस्तान उस देश के लिए अभिशाप होता है। रेगिस्तान में तापमान की अधिकता और पानी की कमी के कारण यहाँ रहना बहुत मुश्किलों से भरा होता है। लेकिन पश्चिम एशिया की बात करें तो यहाँ पर रेगिस्तान के कारण ही सऊदी अरब, यूएई, कुवैत जैसे देशों की गिनती दुनिया के अमीर देशों में होती है। कारण है इन देशों के रेगिस्तान के नीचे भारी मात्रा में जैविक फ्यूल का होना। ये देश जैव ईंधन बेचकर दुनिया के सबसे अमीर देश बन गए हैं। जैसलमेर के रेगिस्तान में इन दिनों डायनासोर और जुरासिक युग के बड़े-बड़े वृक्षों के फॉसिल लगातार मिल रहे हैं। किसी भी क्षेत्र में फॉसिल का मिलना इस बात का संकेत होता है कि इस क्षेत्र में भारी मात्रा में जैव ईंधन हो सकता है। अब आप सोच रहे होंगे कि फॉसिल और जैव ईंधन का आपस में क्या संबंध है। तो दोस्तों, मैं आपको बता दूं कि फॉसिल से ही जैव ईंधन बनता है। यहाँ जिस प्रकार के फॉसिल मिले हैं, इससे साफ पता चलता है कि इस क्षेत्र में कभी घना जंगल और बड़े-बड़े जीव रहे होंगे, लेकिन किसी प्राकृतिक आपदा के कारण नष्ट होकर ये जमीन के नीचे चले गए और फिर करोड़ों साल बाद इन जैव पदार्थों से ही जैव ईंधन बन जाता है। जैसलमेर के रेगिस्तान में 1964 से ही जैव ईंधन की खोज लगातार की जा रही है, लेकिन घोटारू क्षेत्र में भारी मात्रा में गैस तो मिली, लेकिन अभी तक पेट्रोलियम पदार्थ नहीं मिले हैं। ऐसा माना जाता है कि जिस क्षेत्र में गैस निकलती है उसके नीचे पेट्रोलियम पदार्थ भारी मात्रा में मिलते हैं। धीरे-धीरे इस क्षेत्र से गैस निकाली जा रही है और जब ये गैस समाप्त हो जाएगी उसके बाद यहाँ से करोड़ों टन पेट्रोलियम पदार्थ मिलने की संभावना है। बाड़मेर क्षेत्र से भी भारी मात्रा में पेट्रोलियम पदार्थ मिले हैं और यहाँ से 2 लाख बैरल पेट्रोलियम प्रतिदिन निकाला जा रहा है। यदि जैसलमेर में पेट्रोलियम मिलता है तो ये भारत को मालामाल कर देगा, क्योंकि जैसलमेर का रेगिस्तान बहुत बड़े क्षेत्र में फैला हुआ है।